Namaskar Doston. दोस्तों, महाराष्ट्र में मुख्यमंत्री कौन बनेगा अभी तक यह तय नहीं हो पाया। 11 दिन बीत गए। अब कहा जा रहा है कि 5 दिसंबर को शपथ ग्रहण होगा। एकनाथ शिंदे नाराज हैं, डॉक्टर्स ने कहा है कि वो बीमार भी हैं। लेकिन इस बीच दोस्तों, एकनाथ शिंदे के जो बेटे हैं श्रीकांत शिंदे, जो सांसद भी हैं, उन्होंने एक ऐसा बयान दे दिया है जिसने महाराष्ट्र की राजनीति में एक अलग हड़कंप मचा दिया है। अभी तक खबरें ये आ रही थी कि एकनाथ शिंदे अपने बेटे के लिए डिप्टी सीएम का पद चाहते हैं और भारतीय जनता पार्टी लगभग लगभग उस पर तैयार भी थी। लेकिन श्रीकांत शिंदे ने कुछ ऐसा लिख दिया अपने एक्स अकाउंट पर जिसने सारी कलई खोल कर रख दी। ये बड़ी खबर है दोस्तों। क्या कुछ वो कह रहे हैं, मैं आपको वो उनका एक्स का वो पोस्ट अक्षरशः बताता हूं उन्होंने क्या-क्या लिखा है। उन्होंने लिखा कि महागठबंधन सरकार का शपथ ग्रहण समारोह थोड़ा विलंबित हो गया है, थोड़ा देर हो रही है और फिलहाल इसे लेकर काफी चर्चाएं और अफवाहें चल रही हैं। कार्यवाहक मुख्यमंत्री माननीय श्री एकनाथ शिंदे अस्वस्थता के कारण 2 दिन के लिए गांव गए और विश्राम किया, इसीलिए अफवाहें पनपी। पिछले 2 दिनों से यह खबर सवालिया निशान के साथ दी जा रही है कि मैं यानी कि श्रीकांत शिंदे उप मुख्यमंत्री बनेंगे। दरअसल इसमें कोई सच्चाई नहीं है और मेरे उप मुख्यमंत्री पद को लेकर चल रही सभी खबरें बेबुनियाद हैं। लोकसभा चुनाव के बाद, गौर करिएगा, लोकसभा चुनाव के बाद भी मुझे केंद्र सरकार में मंत्री बनने का मौका मिला, लेकिन पार्टी संगठन के लिए काम करने की सोचकर मैंने तब भी मंत्री पद ठुकरा दिया। मुझे सत्ता में पद की कोई चाहत नहीं है और मैं एक बार फिर से स्पष्ट कर दूं कि मैं राज्य के किसी भी मंत्री पद की दौड़ में नहीं हूं। दरअसल दोस्तों, श्रीकांत शिंदे ने यह बयान देकर, यह पोस्ट लिखकर भारतीय जनता पार्टी को एक क्लियर मैसेज दे दिया है कि डिप्टी सीएम तो मंजूर है ही नहीं, अगर चाहिए तो मुख्यमंत्री की कुर्सी चाहिए, इसके नीचे कुछ नहीं, और मुख्यमंत्री की कुर्सी उनको अपने पिता एकनाथ शिंदे के लिए चाहिए। शिवसेना शिंदे गुट के तमाम नेताओं का यह कहना है कि भारतीय जनता पार्टी ने हमको तब मुख्यमंत्री पद दिया जब हमारे विधायकों की संख्या 40-42 थी, लेकिन आज, आज हमारे विधायकों की संख्या 56 से ज्यादा है और हमें मुख्यमंत्री पद नहीं दिया जा रहा। आखिर क्यों? आखिर ऐसा क्यों किया जा रहा है? दोस्तों, आपको याद होगा बीच में इस तरीके की भी चर्चाएं चली थी, एकनाथ शिंदे को जिस तरीके से किनारे किया जा रहा है उससे नीतीश कुमार तनाव में है, उससे तमाम सहयोगी दल तनाव में है कि अगर ऐसा ही रहा तो भारतीय जनता पार्टी अपने सहयोगियों को इसी तरह किनारे लगाती रहेगी। एकनाथ शिंदे महाराष्ट्र में एक बड़ा चेहरा है। मराठवाड़ा के इलाके में उनकी जो लोकप्रियता है और लोगों के बीच में जिस तरह वो घुल मिलकर चलते हैं, उसने उनको एक मजबूत नेता बनाया। अब एकनाथ शिंदे ने क्या कहा दोस्तों? एकनाथ शिंदे ने कहा कि वो जनता के मुख्यमंत्री हैं, जनता चाहती है कि वो मुख्यमंत्री बने।
शिंदे का वो स्टेटमेंट और एकनाथ शिंदे के बेटे श्रीकांत शिंदे का ये बयान, इन दोनों को जब आप देखते हैं और बड़ी बारीकी से देखते हैं तो ये समझ में आता है कि बिना कुछ कहे पिता पुत्र की ये जोड़ी महाराष्ट्र की राजनीति में बहुत कुछ कह रही है। साफ तौर पर भारतीय जनता पार्टी को संदेश दे रही है कि आप हमें इग्नोर नहीं कर सकते। शिंदे ने यह भी माना कि ठीक है, मुख्यमंत्री का पद हमको ना मिले, लेकिन कम से कम गृह विभाग वो तो हमको मिले। एकनाथ शिंदे इस बात पर बिल्कुल अड़े हैं कि जब मैं मुख्यमंत्री था तो फड़णवीस डिप्टी सीएम थे और गृह मंत्री थे, तो अगर मेरी पार्टी से कोई डिप्टी सीएम बनेगा तो उसे गृह विभाग क्यों नहीं मिल सकता? आप गृह विभाग देने में आनाकानी क्यों कर रहे हैं? अब दोस्तों, वित्त शिंदे भी मांग रहे हैं, वित्त अजीत भी मांग रहे हैं, सामाजिक न्याय शिंदे भी मांग रहे हैं, सामाजिक न्याय अजीत भी मांग रहे हैं। यह तो एक अलग तरीके की लड़ाई चल रही है, लेकिन अगर शिंदे कहते हैं कि उनको गृह विभाग मिले तो इसमें गलत क्या है? और श्रीकांत शिंदे ने यह बयान देकर, यह बताकर कि उन्हें कोई पद नहीं चाहिए, वो राज्य में कुछ नहीं चाहते, यह भी बता दिया है कि उनको बहुत कुछ चाहिए। अब समझना भारतीय जनता पार्टी को है कि शिंदे नाराज होंगे तो उसका नुकसान क्या होगा और शिंदे साथ में रहेंगे तो उसका फायदा क्या होगा। दोस्तों, महाराष्ट्र की राजनीति को जो भी लोग समझते हैं, जो भी लोग जानते हैं, वो इस बात को बखूबी समझते हैं कि एकनाथ शिंदे महाराष्ट्र के मजबूत नेता हैं, बीएमसी में जनाधार वाले नेता हैं। और एकनाथ शिंदे अगर खफा होकर अलग हो गए, अगर एकनाथ शिंदे, श्रीकांत शिंदे ये सब अलग हुए तो तनाव महाराष्ट्र में रहेगा, बहुत बड़ा तनाव रहेगा। लेकिन सात सांसद वाली शिवसेना शिंदे अगर अलग हुई तो असर दिल्ली में भी आएगा। दो सौ बानवे, दो सौ तिरानवे के आंकड़े पर सरकार चला रहे narendra modi दो सौ पचासी पर आ जाएंगे, यानी कमजोर हो जाएंगे। और narendra modi आज की तारीख में यह गलती नहीं करना चाहते कि वो खुद को कमजोर कर लें, भले ही महाराष्ट्र में कुछ भी हो जाए, कुछ भी करना पड़े, शिंदे को मुख्यमंत्री ही बनाना पड़ जाए, लेकिन narendra modi अपनी कुर्सी के साथ किसी भी तरीके का रिस्क लेने की स्थिति में आज की तारीख में नहीं है। अब श्रीकांत शिंदे के बयान को भारतीय जनता पार्टी किस तरीके से लेती है और 5 दिसंबर को महाराष्ट्र में क्या दिखने वाला है दोस्तों, उसके लिए थोड़ा सा इंतजार कीजिए। फिलहाल श्रीकांत शिंदे के स्टेटमेंट पर आप अपनी राय जरूर दीजिएगा और ulta chasma uc को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।